नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारे कई सारे सब्सक्राइबर्स का क्वेश्चन आ रहा है कि हम लोग का सिकंदराबाद में रिजल्ट हुआ है और सिकंदराबाद से वो जो ग्राउंड, वह ग्राउंड कितना दूर है। वह ग्राउंड सिकंदराबाद से लगभग, सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पर है। आप लोग को सिकंदराबाद स्टेशन से आप लोग को बस मिल जाएगा और बस से आप लोग जा सकते हैं। आप लोग में से बहुत सारे छात्रों का सवाल है कि हम लोग को S C, S T, O B C से बिलोंग करते हैं और हम लोग को UR में कर दिया गया है, तो क्या इससे क्या प्रॉब्लम होगा? तो चलिए मैं इस पर बात करने वाला हूं कि S C, S T, O B C से जो छात्र हैं उन लोगों को UR में क्यों कर दिया गया है। बहुत सारे छात्र देख रहे होंगे UR में रिजल्ट आया हुआ है, क्यों कर दिया गया है। तो सबसे पहला कि आप लोग जब सिकंदराबाद पहुंचिएगा रेलवे स्टेशन, एक दिन पहले चल जाइएगा। कल सुबह में मान लीजिए आप लोग का रनिंग है तो आज शाम में ही आप लोग वहां चले जाइएगा। आज शाम को 8 बजे 9 बजे तक जब तक मन करे तब तक आप उस ग्राउंड के आसपास में ही अपना ठिकाना कहीं बना लीजिएगा और वहीं पे आप लोग कोशिश कीजिए रहने के लिए, क्योंकि बहुत सारे छात्रों का सुबह 4 बजे है, 5 बजे है, 6 बजे है, इस तरह का आप लोग का रनिंग का टाइमिंग है। तो इसलिए आप लोग रात में ही पहुंच जाइएगा। मेरा भी फिजिकल टेस्ट सिर्फ ग्राउंड में हुआ था और वहां पर हम लोग ग्राउंड के बाहर ही हम लोग ठहरे हुए थे और वहां पर बहुत ही मच्छर काट रहा था। उस समय एक छात्र एक लोशन लाया था, वह लोशन हमको दिया था और हम लोग अपने बॉडी में लगा लिए जिससे मच्छर नहीं काटे। पर वह लोशन जानते हैं 1 घंटा ही काम करता था, 1 घंटा के बाद फिर से मच्छर काटने लगता था। तो हम लोग रात भर ऐसे ही बिताए। उस समय रात भर मच्छर से कटवाना पड़ा और सुबह में हम लोग का रनिंग था। पर वह छात्र का जॉब हुआ कि नहीं हुआ मुझे मालूम नहीं है। आप अपने सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि आप लोग का S C, S T, O B C से है तो इससे क्या दिक्कत हो सकता है। सेंट्रल गवर्नमेंट का जब कोई जॉब हो आता है तो उसमें अगर मान लीजिए आपका नंबर ज़्यादा है, यानी ज़्यादा कहने का मतलब है कि UR के समकक्ष या उससे अधिक है, तो आप लोग का रिजल्ट UR में हो जाता है। UR मतलब अनरिजर्व्ड, यहाँ पे कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलता है और यहाँ पर जो ज़्यादा नंबर लाएंगे या समकक्ष नंबर लाएंगे उनका रिजल्ट यहाँ पर दे दिया जाएगा। तो अब इससे दिक्कत क्या होगा? इससे कोई भी दिक्कत नहीं है, आप लोगों को फ़ायदा ही फ़ायदा है। आप लोग का नंबर ज़्यादा आया है इसीलिए आप लोग को UR के कैटेगरी में आप लोग को डाल दिया गया है। उसके बाद मान लीजिए कि आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है तो बाई चांस बहुत सारे छात्रों के पास वह कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होगा। अगर नहीं दिखाते हैं तब क्या होगा? नहीं दिखाते हैं तो भी आप लोगों का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। फाइनल अगर कट ऑफ UR के समकक्ष या ऊपर पार करते हैं तो आप लोग का UR में आप लोग का आसानी से जॉब हो जाएगा। दिखाते हैं तो क्या फ़ायदा है? दिखाते हैं तो और अच्छा है। मान लीजिए आपका नंबर कम हो गया, फाइनल मेरिट लिस्ट जब बन रहा है उस समय आपका नंबर कम हो गया और आप अपने कैटेगरी में आ गए, तो आप जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अपना कास्ट सर्टिफिकेट दिखाए रहिएगा तो उसके अकॉर्डिंग आपका उसमें कट ऑफ बन जाएगा और आपका हंड्रेड परसेंट वहाँ पे जॉब हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों का डबल फ़ायदा है। और जैसे कि आप लोगों का ज़्यादा नंबर है तो UR में आप फाइट कर रहे हैं, फाइनल अगर नहीं हो पाता है आपका UR से, तो आप लोग अपने कैटेगरी में रिजर्वेशन पा करके उसी कटअप के अकॉर्डिंग आप लोग का जॉब हो जाएगा। इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कोशिश कीजिएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप लोग अपना S C S T O B C का जो सर्टिफिकेट है वह ज़रूर लेके जाने के लिए। तो दोस्तों यही जानकारी देना था कि जिनका UR कैटेगरी में चला गया है उनको क्या प्रॉब्लम होगा। इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, इससे आप लोगों को फ़ायदा ही फ़ायदा है। और कोई आपके मन में सवाल है तो नीचे लिखिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही। जय हिंद, जय भारत।